नमस्कार मैं हूँ प्रियंका मातुर और आप देख रहे हैं दनगरी निउस करीना कपूर खान को ग्लैमर्स रोल में देख देखकर शायद आप थक गई होंगे या नहीं थक यहोंगे लेकिन करीना कपूर थक गई है और आगई है एक और नय वतार में अंसल मैता की डिरेक्शन में बनी फिल्म The Buckingham Murders का फर्स लुक पोस्टर सामनी आ गया है जाने जाके बाद करीना फिर से एक अलग किर्दार में नज़राने वाली है The Buckingham Murders से करीना कपूर खान बता और प्रोड्यूसर भी डेब्यू पर रही है फिल्मे करीना कपूर एक जासूस महीला का किर्दार निवा रही है जिसका नाम जस भामरा है अगर इसकी स्टोरी की बात करें तो आपको बता दे कि जस एक जासूस है लेकिन इससे पहले वो एक मा भी है जिसने अपने बच्चे को खो दिया है ब्रिटेन के बंकेगम शायर में इस वीच एक दस साल के बच्चे की हत्या हो जाती है जांच का जिमार जैस के कंधे पर आता है, कहानी जैसे जैसे आगे भटती है, नए नए रहस्यों का खुलासा होता है शहर में लगभग हर कोई सत्या का संदिक्त बन जाता है जैस के लिए मुश्किले और भी हैं क्योंकि इस मकड जाल की तरह है उलजे मडर केस ने उसे भावनात तक रूप से अपने बच्चे की भी याद दिलाती है करिना कपूर ने इंस्टा पर पोस्ट शेयर करके अपनी फिलिंस भी शेयर की है और ने कहा कि जैसे कैसा किरदा था जिसे निभाने का मैं फिशले 23 सालों से इतजार कर रही थी मैं हमेशा से जासुसी सिरीज जॉनर की फिल्म की फैन रही हूँ बिए फाई लंदन फिल्म फेस्टिवल 2023 में इस फैल्म को स्टेंडिंग पॉवेशन मिला है फर्स लोग पोस्टर में करीना कपूर खान पुलिस कर्मियों से जूचती हुई निज़रा रही है यकीनन ये पोस्टर फिल्म को लेकर एकसाइटमेंट बढ़ाने बाला है हलाकि मेकर्थ ने अभी फिल्म की रिलीज डेट की कुष्टान नहीं की है ये फिल्म नेट्फिलिक्स पर रिलीज होगी फिल्म में उनके साथ एश्टंडन, रनवीर बराड और कित एलन जैसे दमदार एक्टर्स हैं इस फिल्म को जहां हनसल मैतर ने डिरेक्ट किया है कहानी असी मरूडा, कश्यव कपूर और राघव राज का परने लिखी है अभी के लिए फिल्म इतना ही नमस्कार